नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel educational समाचार पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसा प्रेरक प्रसंग सुनाऊंगा जिसको सुनकर आपके हृदय को वो ज़रूर छू जाएगा और आपके हृदय के तारों को वो ज़रूर झंकृत कर देगा। तो सुनते हैं आज का प्रेरक प्रसंग। एक शहर के अंतर्राष्ट्रीय प्रसिद्धि के विद्यालय के बगीचे में तेज धूप और गर्मी की परवाह किए बिना बड़ी लगन से पेड़ पौधों की काट छाट में लगा था कि तभी विद्यालय के चपरासी की आवाज़ सुनाई दी, गंगादास, तुझे प्रधानाचार्य जी तुरंत बुला रही है। गंगादास को आखिरी पांच शब्दों में काफ़ी तेजी महसूस हुई और उसे लगा कि कोई महत्वपूर्ण बात हुई है जिसकी वजह से प्रधानाचार्य जी ने उसे तुरंत बुलाया है। शीघ्रता से उठा, अपने हाथों को धोकर साफ किया और चल दिया द्रुत गति से प्रधानाचार्य के कार्यालय की ओर। उसे प्रधानाचार्य महोदया के कार्यालय की दूरी मीलों की लग रही थी, जो खत्म होने का नाम नहीं ले रही थी। उसकी हृदय गति बढ़ गई थी। सोच रहा था कि उससे क्या गलत हो गया जो आज उसको प्रधानाचार्य महोदय ने तुरंत ही अपने कार्यालय में आने को कहा। वे एक ईमानदार कर्मचारी था और अपने कार्य को पूरी निष्ठा से पूर्ण करता था। पता नहीं क्या गलती हो गई। वे इसी चिंता के साथ प्रधानाचार्य के कार्यालय पहुंचा। मैडम, क्या मैं अंदर आ जाऊं? आपने मुझे बुलाया था। हाँ हाँ आओ, ये देखो। प्रधानाचार्य महोदया की आवाज़ में कड़की थी और उनकी अंगुली एक पेपर पर इशारा कर रही थी। पढ़ो इसे, प्रधानाचार्य ने आदेश दिया। मैं मैं मैडम, मैं तो इंग्लिश पढ़ना नहीं जानता मैडम, गंगादास ने घबराकर उत्तर दिया। गंगादास ने कहा, मैं इंग्लिश पढ़ना ही नहीं जानता मैडम। मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ मैडम, यदि कोई गलती हो गई तो। गंगादास ने कहा कि मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ यदि मेरे से कोई गलती हो गई तो। मैं आपका और विद्यालय का पहले से ही बहुत ऋणी हूँ, क्योंकि आपने मेरी बिटिया को इस विद्यालय में निःशुल्क पढ़ने की इजाज़त दी। मुझे कृपया एक और मौका दे, मेरी कोई गलती हुई है तो सुधारने का। मैं आपका सदैव ऋणी रहूँगा। गंगादास बिना रुके घबराकर बोलता चला जा रहा था। उसे प्रधानाचार्य ने टोका, तुम बिना वजह अनुमान लगा रहे हो गंगादास, थोड़ा इंतजार करो, मैं तुम्हारी बिटिया की कक्षा अध्यापिका को बुलाती हूँ। वे पल जब तक उसकी बिटिया की कक्षा अध्यापिका प्रधानाचार्य के कार्यालय में पहुंचती, बहुत ही लंबे हो गए थे गंगादास के लिए। सोच रहा था कि क्या उसकी बिटिया से कोई गलती हो गई, कहीं मैडम उसे विद्यालय से निकाल तो नहीं रही। उसकी चिंता और बढ़ गई थी। कक्षा अध्यापिका के पहुंचते ही प्रधानाचार्य महोदया ने कहा, हमने तुम्हारी बिटिया की प्रतिभा को देखकर और परख कर ही उसे अपने विद्यालय में पढ़ने की अनुमति दी थी। अब ये मैडम इस पेपर पर जो लिखा है उसे पढ़कर और हिंदी में तुम्हें सुनाएगी, गौर से सुनो। कक्षा अध्यापिका ने पेपर को पढ़ना शुरू करने से पहले बताया, आज मातृ दिवस था और आज मैंने कक्षा में सभी बच्चों को अपनी अपनी माँ के बारे में एक लेख लिखने को कहा। तुम्हारी बिटिया ने जो लिखा उसे सुनो। तो मतलब कक्षा अध्यापक ने कहा कि भाई आज मातृ दिवस था और मैंने सभी बच्चों को कहा था कि भाई अपनी अपनी माँ के बारे में आपको एक लेख लिखना है। और उसने गंगादास से कहा कि तुम्हारी बिटिया ने जो लिखा वह मैं पढ़कर सुना रही हूँ। उसके बाद कक्षा अध्यापिका ने जो पढ़ना शुरू किया, मैं एक गाँव में रहती थी, एक ऐसा गाँव जहाँ शिक्षा और चिकित्सा की सुविधाओं का आज भी अभाव है। तो मतलब जो उसकी लड़की ने लिखा था वो कक्षा अध्यापिका सुना रही है। तो वो कह रही थी कि मैं एक गाँव में रहती थी, एक ऐसा गाँव जहाँ शिक्षा और चिकित्सा की सुविधाओं का आज भी अभाव है। चिकित्सा के अभाव में कितनी माएँ दम तोड़ देती है बच्चों के जन्म के समय। मेरी माँ भी उनमें से एक थी। उसने मुझे छुआ भी नहीं था कि चल बसी। मेरे पिता ही वे प्रथम व्यक्ति थे मेरे परिवार के जिन्होंने मुझे गोद में लिया। पर सच कहूँ तो मेरे परिवार के वो अकेले व्यक्ति थे जिन्होंने मुझे गोद में उठाया था। बाकी की नज़र में मैं अपनी माँ को खा गई थी। यानी बाकी की नज़र में वो लोग मानते थे कि ये लड़की इसकी माँ की मृत्यु की जिम्मेदार है, इसकी वजह से इसकी माँ चल बसी। मेरे पिताजी ने मुझे माँ का प्यार दिया। मेरे दादा दादी चाहते थे कि मेरे पिताजी दोबारा विवाह करके एक पोते को इस दुनिया में लाए ताकि उनका वंश आगे चल सके, परंतु मेरे पिताजी ने उनकी एक नहीं सुनी और दोबारा विवाह करने से मना कर दिया। इस वजह से मेरे दादा दादी जी ने उनको अपने से अलग कर दिया और पिताजी सब कुछ ज़मीन, खेती बाड़ी, घर सुविधा आदि छोड़कर मुझे साथ लेकर शहर चले आए और इसी विद्यालय में माली का कार्य करने लगे। मुझे बहुत ही लाड प्यार से बड़ा करने लगे। मेरी ज़रूरतों पर माँ की तरह हर पल उनका ध्यान रहता है। आज मुझे समझ आता है कि वो क्यों हर उस चीज़ को जो मुझे पसंद थी ये कहकर खाने से मना कर देते थे कि वे उन्हें ये पसंद नहीं है, क्योंकि वह आखिरी टुकड़ा होती थी। आज मुझे बड़ा होने पर उनके इस त्याग के महत्व का पता चला। मेरे पिता ने अपनी क्षमताओं में मेरी हर प्रकार की सुख सुविधाओं का ध्यान रखा और मेरे विद्यालय ने उनको ये सबसे बड़ा पुरस्कार दिया जो मुझे यहाँ निःशुल्क पढ़ने की अनुमति मिली। उस दिन मेरे पिता की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। यदि माँ प्यार और देखभाल करने का नाम है तो मैं, मेरी माँ मेरे पिताजी है। यदि दया भाव माँ को परिभाषित करता है तो मेरे पिताजी उस परिभाषा के हिसाब से पूरी तरह मेरी माँ है। यदि त्याग माँ को परिभाषित करता है तो मेरे पिताजी इस वर्ग में भी वो सर्वोच्च स्थान पर है। यदि संक्षेप में कहूँ कि प्यार, देखभाल, दया भाव और त्याग माँ की पहचान है तो मेरे पिताजी उस पहचान पर खरे उतरते हैं और मेरे पिताजी विश्व की सबसे अच्छी माँ है। आज मातृ दिवस पर मैं अपने पिताजी को शुभकामना दूँगी और कहूँगी, आप संसार के सबसे अच्छे पालक हैं। बहुत गर्व से कहूँगी कि ये जो हमारे विद्यालय की परिश्रमी माली है, मेरे पिता है। मैं जानती हूँ कि मैं आज की लेखन परीक्षा में असफल हो जाऊँगी क्योंकि मुझे माँ पर लेख लिखना था और मैंने पिता पर लिखा, पर यह बहुत ही छोटी सी कीमत होगी जो उसे सबकी जो मेरे पिता ने मेरे लिए किया। धन्यवाद। तो दोस्तों, ये बात हृदय को स्पर्श करने वाला लेखन मातृ दिवस पर जो लिखना था उसे गंगादास की बेटे ने लिखा। आखिरी वाक्य, आखिरी शब्द पढ़ते पढ़ते अध्यापिका का गला भर आया था और प्रधानाचार्य के कार्यालय में शांति छा गई थी। इस शांति में केवल गंगादास के सिसकने की आवाज़ सुनाई दे रही थी। बगीचे में धूप की गर्मी उसकी कमीज को गीला नहीं कर सकी, पर उस पेपर पर बिटिया के लिखे शब्दों ने उस कमीज को पिता के आंसुओं से गीला कर दिया था। वह केवल हाथ जोड़कर वहां खड़ा था। उसने उस पेपर को अध्यापिका से लिया और अपने हृदय से लगाया और रो पड़ा। प्रधानाचार्य ने खड़े होकर उसे एक कुर्सी पर बिठाया और एक गिलास पानी दिया तथा कहा, गंगादास, तुम्हारी बिटिया को इस लेख के लिए पूरे दस में से दस नंबर दिए जाते हैं। ये लेख मेरे अब तक के पूरे विद्यालय जीवन का सबसे अच्छा मातृ दिवस का लेख है। हम कल मातृ दिवस अपने विद्यालय में बड़े जोर शोर से मना रहे हैं। इस दिवस पर विद्यालय एक बहुत बड़ा कार्यक्रम आयोजित करने जा रहा है। विद्यालय की प्रबंधक कमेटी ने आपको इस कार्यक्रम का मुख्य अतिथि बनाने का निर्णय लिया है। तो प्रधानाचार्य ने कहा कि आपको आपके इस मतलब त्याग और अपने बेटे के प्रति जो आपका प्यार है, वात्सल्य है और आपका समर्पण है, उसी को देखते हुए आपको इस कार्यक्रम का मुख्य अतिथि बनाने का निर्णय लिया गया है। ये सम्मान होगा उस प्यार, देखभाल, दया भाव और त्याग का जो एक आदमी अपने बच्चे के पालन के लिए कर सकता है। ये सिद्ध करता है कि आपको एक औरत होना आवश्यक नहीं है एक पालक बनने के लिए। साथ ही ये अनुशंसा करता है उस विश्वास का जो विश्वास आपकी बेटी ने आप पर दिखाया। हमें गर्व है कि संसार का सबसे अच्छा पिता हमारे विद्यालय में पढ़ने वाली बच्ची का है, जैसा कि आपकी बिटिया ने अपने लेख में लिखा। गंगादास, हमें गर्व है कि आप एक माली और सच्चे अर्थों में माली की तरह न केवल विद्यालय के बगीचे के फूलों की देखभाल की, बल्कि अपने इस घर के फूल को भी सदा खुशबूदार बनाकर रखा, जिसकी खुशबू से हमारा विद्यालय महक उठा। तो क्या आप हमारे विद्यालय के इस मातृ दिवस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि बनेंगे? रो पड़ा गंगादास और दौड़कर बिटिया की कक्षा से बाहर से आंसू भरी आंखों से निहारता रहा अपनी प्यारी बिटिया को। तो दोस्तों, कैसी लगी आज की प्रेरक प्रसंग और ये कहानी, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और साथ ही साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।